सर्दियों में हाथ पैर की उंगलियों में खुजली और सूजन होना बहुत आम बात है। यह खुजली ठंड के कारण होती है। अत्यधिक ठंड भी त्वचा पर लाली, सूजन और घाव का कारण बन सकती है। यह समस्या ठंड के संपर्क में आने के कारण होती है। स्वास्थ्य विशेषज्ञों के अनुसार त्वचा की छोटी रक्त वाहिकाओं में सूजन के कारण यह समस्या होती है। अत्यधिक ठंड या ठंडे पानी के संपर्क में आने से त्वचा की यह समस्या बहुत परेशान करती है। तो आज के इस video में हम बात करेंगे इस समस्या के कारण और समाधान के बारे में। लेकिन video शुरू करने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको हमारे video पसंद आता है तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए video को शुरू करते हैं। सर्दियों में हाथ और पैरों में खुजली और सूजन के कई कारण जिम्मेदार होते हैं, जैसे शुष्क वातावरण, नंगे पैर चलना और लंबे समय तक मोजे पहनना भी बैक्टीरिया के कारण होने वाले पैरों के संक्रमण का कारण बन सकता है। मधुमेह, सोरायसिस जैसी कुछ स्वास्थ्य समस्याओं के कारण भी हाथ और पैरों की उंगलियों में खुजली, जलन और लालिमा हो सकती है। सर्दियों में हाथ पैरों की सूजन, लालिमा और खुजली को दूर करने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे कारगर साबित हुए हैं। आइए जानते हैं कौन सी चीजें खुजली और सूजन को दूर करने में कारगर हैं। नंबर वन, बेकिंग सोडा से करें खुजली का इलाज। अगर आप सर्दियों में पैरों में खुजली और सूजन से परेशान हैं तो बेकिंग सोडे का इस्तेमाल करें। बेकिंग सोडे का पेस्ट बनाएं और इसे अपने हाथों और पैरों की उंगलियों पर 10 से 15 मिनट के लिए लगाएं और कुछ समय बाद गुनगुने पानी से हाथ और पैर की उंगलियों को धो लें। ऐसा करने से आपकी उंगलियों की सूजन कम होगी और दर्द से राहत मिलेगी। नंबर टू, गर्म पानी से सिकाई करें। सर्दियों में पैरों में ज़्यादा दर्द, खुजली और लाली हो तो एक बाल्टी में गुनगुना पानी लेकर उसमें सेंधा नमक या फिटकरी डालकर उबाल लें। पानी के थोड़ा ठंडा होने के बाद इसे अपने हाथ और पैरों की उंगलियों पर डालें। इन उपायों को करने से ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहेगा और पैरों की सूजन और दर्द से भी राहत मिलेगी। नंबर थ्री, लहसुन के तेल से करें मसाज। एक कटोरी में तेल लें और उसमें लहसुन की पांच कलियां छील कर डालें और गैस पर गर्म कर लें। लहसुन को तेल में तब तक पकाएं जब तक कि लहसुन काला ना हो जाए। इस तेल को पकने के बाद इसे गुनगुना करके हाथ पैर की उंगलियों पर इस तेल की मालिश करें। इस तेल से मालिश करने पर हाथ पैरों के दर्द और खुजली से राहत मिलेगी। नंबर फोर, पैरों में मोजे और जूते पहने। कई लोग ऐसे होते हैं जो सर्दियों में जूते नहीं पहनते हैं, जिससे उनके पैरों की उंगलियों में सूजन आ जाती है। अगर आप पैरों के दर्द और सूजन से बचना चाहते हैं तो सर्दियों में जूते पहनना शुरू कर दें। पैरों में दर्द और सूजन से बचने के लिए पैरों को ठंड से बचाएं। पैरों में मोजे पहनें और पैरों को गर्माहट दें। नंबर फाइव, ठंडे पानी से बचें। पैरों में दर्द, लालिमा और सूजन हो तो ठंडे पानी में ना रहें। ठंडे पानी से यह एलर्जी और दर्द बढ़ सकता है। हाथ पैरों को ठंड से बचाने के लिए हाथ पैरों को गर्म कपड़े से लपेट लें। हाथ पैरों की उंगलियों की सूजन दूर करने के लिए नियमित रूप से व्यायाम करें। नंबर सिक्स, हल्दी और जैतून का तेल। सर्दी की वजह से हाथ पैर की उंगलियों में सूजन आ जाए तो हल्दी पाउडर को जैतून के तेल में मिलाकर मिश्रण बना लें और सूजन वाली जगह पर लगा दें। कुछ देर बाद गुनगुने पानी से उंगलियों को धो लें। ऐसा करने से आपको दर्द और सूजन से राहत मिलेगी। नंबर सेवन, नींबू और गुनगुना पानी। सर्दियों में फर्श बहुत ठंडा होता है, इसलिए अगर आप फर्श पर नंगे पैर चलते हैं तो पैरों की उंगलियों में सूजन आ जाती है। नींबू से इस सूजन को ठीक किया जा सकता है।
इसके लिए गुनगुने पानी में थोड़ा सा नींबू का रस मिलाकर रुई की मदद से सूजन वाली जगह पर लगाएं। इससे उंगलियों की सूजन में आराम मिलता है। नंबर एट, सेंधा नमक। सेंधा नमक का इस्तेमाल उंगलियों की सूजन को दूर करने के लिए भी किया जा सकता है। इसके लिए आपको एक चम्मच सेंधा नमक को सरसों के तेल में मिलाकर गर्म करना है और फिर इस मिश्रण को सूजन वाली जगह पर लगाना है। इसके अलावा आप गर्म पानी में सेंधा नमक मिलाकर उसमें कुछ देर के लिए अपनी उंगलियों को डुबोकर रख सकते हैं। गर्माहट मिलने से ब्लड सर्कुलेशन बेहतर होगा और आपकी उंगलियों का सूजन भी कम होगा। तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे घरेलू उपाय जिन्हें अपनाकर आप सर्दियों में हाथ और पैर की उंगलियों में सूजन और खुजली का इलाज कर सकते हैं। ये घरेलू उपाय आपको कैसे लगे नीचे comment करके हमें जरूर बताना और ऐसे इंटरेस्टिंग video के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो मैं मिलता हूं आपसे अगले video में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।